आझ मैं आप लोगों को ये देखिए दिया का बाती बनाने के लिए सिखाऊंगे जो किस तरह से बनाना है पहले मैं आप लोगों को बोलना चारही हूं कि जो मेरे वीडियो को फूल वाच किजिएगा और नहीं किजिएगा प्लीज फूल वाच कीजिए और जो मेरे चैनल पे न्यूब है वो हमारे चैनल लाइक सब्सक्राइब और सेर कर लिए फ्रेंच और जो हमारे ओल्ड फ्रेंड है वो हमारे वीडियो पर एक लाइक कर दीजेगा चले फ्रेंड्स ज्यादा समय नहीं लेंगे तो चले हम सुरू करते हैं यह दिये का बाती किस तरह से हम बनाते हैं पहले के लोग चर्खा में जो यह जो है रूई है जो चर्खा में लोग अगे निकालके बाती बनाना सिखाऊंगी यह देखें चले पहले हम यह जो रूई लिये हैं पहले देखिए मैं थोड़ा लेके बता रही हूं जो किस तरह से बनाना है पहले यह देखिए इस तरह से इसको इस तरह से रूई को इस तरह से कर देंगे फिर वापस यह जब अ अब मैं इसमें से धागे निकालूँगी पहले मैं एक कटोड़े में वाटर ले लेती हूँ अब इसे हम इसको इस तरह से इस तरह से फोल्ड कर लिए हैं देखिए और अब यह जो छोर है इस छोर को इस तरह से थोड़ा सा इस तरह से निकालेंगे यह देखिए निकाल दिये और अब इसमें मैं पानी हाथ में इस तरह से लगा लूँगी थोड़ा सा थोड़ा ही लगाना है यह देखिए अब मैं इस तरह से इसको धागे निकालूगी इस तरह से यह देखिए इस साइड से जो है ना हलके हाथों से पकड़ना है नहीं तो अगर टाइट पकड़ेंगे तो तूट जाएगा तो देखिए अमारा धागा बनके तयार हो गया है अब मैं इससे यह थिरी उमली लेंगे थिरी उमली में इस तरह से लपटेंगे 3 तैम यह देखिए थिरी तैम रपटे ना है चाहदा नहीं उसका गलतीगी और यह देखिए वारा बनदिये तो देख लेजैंबे अब इल्यागा तयार हो गया है था गये के जैसे और आप लोग भी बनाईए ये तो बहुत ही यूजफूल होती है धागे का बाती देख लिजे और ये अच्छा रहता है तेल ज्यादा नहीं सोकता है और ज्यादा देर तक चलता है तो अगर हमारी बाती की ये जो टिप्स पसंद आया आप लोगों को तो लाइक करिए सबस् अजरा Najसा है और ट्रे कोड़िज है।